गुरु नानक, धन बाबा नंद सिंह जी, धन बाबा नंद सिंह जी। Janam Sakhi Baba Nand Singh Ji Kee choj karne praarambh की रीत है। अपने सेवादारों को देखना परखना कि कहीं सेवा करते करते अहंकार तो नहीं हो गया, किसी के साथ भेदभाव तो नहीं कर रहे, किसी को फीक तो नहीं बोल रहे। यह देखने कहीं बड़े राजे महाराजे के हिस्से आए हैं। जैसे महाराजा रंजीत सिंह के इतिहास की कई कथाएँ हैं और बेल भेस बदल कर कभी कभी जनता और लोगों की कठिनाइयों सुन जाते और कभी कभी अपने पहरेदारों की ईमानदारी परख जाते थे। और जैसे भेस बदल कर घूम रहे थे तो क्या देखा, एक मुसलमान रो रहा है। नज़दीक होकर पूछा, भाई तू क्यों रो रहा है? तो वह बोला, इस नगर का महाराज सिख है, मैं तभी रो रहा हूँ। क्यों, राजा ने तुम्हें कुछ दुख दिया है? कहा, दुख तो नहीं दिया, फिर क्यों? कहा, जी मैंने एक कुरान शरीफ लिखा है सुनहरी अक्षरों में, काश अगर राजा मुसलमान होता तो मैं उसको भेंटा करता और मुंह मांगे इनाम प्राप्त करता, पर यह राजा सिख है, इसने किसी की क्या इज्जत करनी है। तो कहने लगे, ऐसी बात नहीं, सिख तो हर धर्म ग्रंथ का सत्कार करते हैं, इनके गुरु का हुक्म है, किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। चल तू मेरे साथ, मैं तुम्हें राजा के पास ले जाता हूँ। तो साथ लेकर चल गए और उसको बाहर बिठा दिया। तो आकर राजा का वेश बन बनाकर बाहर आ गए और उससे बड़े सम्मान के साथ कुरान शरीफ लेकर अपने धर्म ग्रंथों में रखा और उसको मुंह मांगा इनाम दिया। तो इस प्रकार के राजा होते थे जो दुनिया को अपना समझकर प्यार करते थे, सभी धर्मों का सम्मान करते थे, किसी को दुख नहीं देना चाहते थे। चाहे महापुरुष तो उस समय के लोगों की अच्छी किस्मत कह ले, जिनके जीवन समय धर्मी राजा का राज्य हुआ होगा। अपने जीवन को हम बदकिस्मती समझते हैं, जिस जीवन समय ऐसे राजा जो किसी की खातिर मुसलमान, हिंदू, सिख का भेद डालकर वे गुनाहों का कत्ल करवाते हैं और अपने राजा के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं। आप और हम सभी देख रहे हैं। मैंने 1961 के जन्म से 1996 तक अपने समय में जो देखा है, इस देश में कानून नाम की कोई चीज़ नहीं देखी। ऐसे ढोंगी और बुद्धिहीन लोगों को पड़ों पर में धूम कर सुम्मत बख्शती है। पर देखा है जिनको बुद्धि नाम की कोई चीज़ ही नहीं मिली। जैसे कलगीधर पातशाह के आगे संगत ने विनती की, जी लंगर किसी का अच्छा है? क्योंकि कोई किसी के लंगर को अच्छा कहता है, कोई किसी पर लंगर तो वो है जिसको आप मोहर लगाए। कहने लगे बताएंगे। तो अगले दिन सुबह अमृत समय कीर्तन हो रहा है। कलगीधर पातशाह छोटा सा दस्तार बांधकर और हाथ में तीर और एक हाथ में लोटा पकड़कर एक लंगर में गए। जाकर लंगारियों को कहा, भाई भूख लगी है। अभी तो भोग नहीं पड़ा, संगतें कीर्तन सुन रही है, तो यह पेट कर हाथ रखकर बैठा है। भूख लगी है, जाकर दीवान में कीर्तन सुनो, भोग पड़े तभी आना, तुम्हें प्रसाद मिलेगा। सतबचन। आगे चले और दूसरे लंगर में वहां जाकर कहा, भाई भूख लगी है। तो वह कहा गया कि अभी हमने कुछ पकाया ही नहीं है, थोड़ी देर ठहर कर आ जाना। सतबचन। आगे गए तो लंगर भाई नंदलाल जी का। विनती की, भाई भूख लगी है। भाई साहब अंदर गए, लंगारियों से पूछा कि भाई कुछ पकाया है? लंगारियों ने बताया, आटा गूंदा है, दाल पक रही है, अगर कहो तो पक जाता है, अगर कहे तो जैसी भी है वही ले आता हूँ। कहा कि जैसे भी है ले आओ। तो गूंदा हुआ आटा, अड़पकी दाल, पानी अलग, दाल अलग लोटे में डलवा ली। तो जब लेकर चले तो भाई नंदलाल जी कलगीधर को हर रंग में पहचानने वाले। खुशियाँ गही सूफी गही जाहिद, गार कलंदर में अवध रंग हाए मुकलतफ दर्द बूत अईरम। तो कलगीधर पातशाह ने पीछे मुड़कर देखा और पूछा, मुझे कुछ कहा है? कहा, और किसको कहा है? तो फिर आपने मुझे पहचान लिया। कहा, तुम्हें नहीं पहचानूंगा तो और किसको पहचानूंगा? मेरी आंखें में झांक कर तो देखो, मेरी आंखों में आपके बिना कोई और नहीं। यह चोज भी थी और परख भी थी। और आज धन बाबा नंद सिंह जी महाराज। हर पूर्णिमासी पर तकरीबन दस हजार की एकत्रता तो होती थी और सेवा का उत्सव भी इतना गाड़ी घड़िए भर कर प्रसाद आते थे। इतने प्रसाद का अंदर भुगतने का अवसर ही कहाँ मिलता था। और अगर कहीं संगत को प्रसाद की ज़रूरत समझे तो वहीं पर अरदास करके प्रसाद बांट देते। पर इस पूर्णमासी पर अनगिनत एकत्रता देखकर चारों तरफ चार लंगर लगा दिए। एक तरफ बहड़वाला की संगत की तरफ से, दूसरी तरफ झालरा और पत्तों की संगत, तीसरी तरफ बाहर टिब्बे का और चौथी तरफ दुनिया की संगत का लंगर था। पूर्णिमासी वाले दिन तो कोई सीमा ही न, नहीं रहती। चार जवानों को एक खेस के चारों कोने पकड़कर और तीन तीन मन प्रसादे बांटने के लिए देने और दो दो प्रसादे जल्दी जल्दी फेंक जाते। पीछे दाल वाले और पीछे पीछे कड़ा प्रसाद वाले ने बड़ी बड़ी मात्रा में देने। यह नज़ारा बस अलग ही था। बाबा जी रात के समय एक बजे एक बजे चादर लपेट कर लंगर में गए और लंगारिये से पूछने लगे, प्रसाद सबको मिल गया है? जी हाँ। क्या सबूत है? अगर सबको मिल गया तो पीछे भी पड़ा होगा। और बिल्कुल ठीक प्रसाद पड़ा था। बड़ा लंगर झलारा का था। वहां जाकर बाहर से ही आवाज़ दी, कौन है भाई लंगरी? हाँ भाई बताओ। तो कहा, एक प्रसादा चाहिए। तो लंगरी एक प्रसादा पर दाल रख कर ले आया और जब पकड़ाने लगा तो एकदम कांप उठे। यह तो बाबा जी आप ही हैं। बाबा जी मैं भूल गया, बख्श दो। कोई नहीं, कोई नहीं।
वहाँ भी लंगर बचा देखकर प्रसन्न हो गए और कहा, आप काम करो अपना, कहकर दूसरी तरफ चल गए। लंगर से प्रसन्न होकर सरदार सुरेंद्र सिंह को कहने लगे, भले होए मर्दा, आपने तो कुत्तों को भी रजा दिया है। सो धन्य थे बाबा जी और बाबा जी की चोज। सो यह यह कथा पूरी हुई। आगे कथा और पढ़ोगे। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। धन बाबा नंद सिंह जी, धन बाबा नंद सिंह जी, धन गुरु नानक, धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज। वाहेगुरु वाहेगुरु।